नमस्कार प्रिय साथियों, तो आज हम लोग बात करेंगे भारत और मलेशिया के संबंधों के बारे में। भारत देश और मलेशिया के संबंध देखेंगे तो कि अभी ये चर्चा में क्यों है इसे भी देखेंगे। इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या रही है भारत मलेशिया संबंध की, इसे भी देख लेंगे। एक्ट ईस्ट नीति क्या है उसे भी देख लेंगे। और विवाद के कारण, इन दो देशों के बीच विवाद के कारण क्या है उन्हें भी देख लेंगे। तेल और भारत, पाम तेल और भारत क्या है इसे भी देखेंगे। भारत और मलेशिया के बीच सहयोग के क्या क्या क्षेत्र हैं उन्हें भी देख लेंगे। और आसियान देशों से भारत का संबंध क्या कैसा है उसे भी हम लोग देख लेंगे। बीते दिनों मलेशिया में मोहिउद्दीन यासीन के नेतृत्व वाली सरकार ने अपना कार्यभार ग्रहण कर लिया। मोहिउद्दीन यासीन को मलेशिया का नया प्रधानमंत्री नामित करने के साथ ही पूर्व सत्तारूढ़ गठबंधन के टूटने और महातिर मोहम्मद के इस्तीफे के बाद एक सप्ताह से चल रहा राजनीतिक संकट समाप्त हो गया। मलेशिया की नई सरकार भारत के साथ संबंधों पर जमी बर्फ को पिघलाना चाहती है। हालांकि भारत और मलेशिया के बीच संबंधों में गर्मजोशी की बहाली काफी हद तक भारत पाकिस्तान विवादों में तटस्थता बनाए रखने की नई सरकार की क्षमता पर निर्भर करती है। इसके अलावा यासीन सरकार को अपनी विदेश नीति में इस्लामिक बयानबाजी का विरोध करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि ऐसा न करने से भारत जैसे अन्य देशों के साथ उसके संबंध जटिल हो सकते हैं। इससे पहले मलेशिया के पूर्व प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद द्वारा जम्मू कश्मीर और नागरिकता कानून को लेकर विवादित टिप्पणी करने से दोनों देशों के बीच तल्खी बढ़ गई थी। परिणाम स्वरूप भारत ने मलेशिया से पाम ऑयल के आयात पर प्रतिबंध भी लगा दिया था। अब हम लोग भारत और मलेशिया के ऐतिहासिक संबंधों की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देखते हैं। इतिहास पर नजर डालें तो पाएंगे कि वर्ष 1962 के भारत-चीन युद्ध में मलेशिया अकेला ऐसा दक्षिण पूर्वी देश था जिसने न सिर्फ खुलकर भारत का साथ दिया था, बल्कि भारत को युद्ध में सहायता देने के लिए एक आर्थिक कोष की भी स्थापना की थी। वहीं भारत ने भी वर्ष 1965 में इंडोनेशिया-मलेशिया विवाद में मलेशिया का साथ दिया था। इसके चलते भारत और इंडोनेशिया के संबंधों में खटास आ गई थी।
शीत युद्ध के दौरान दोनों ही देश गुटनिरपेक्ष देशों के दल के साथ रहे और इन्होंने पारस्परिक संबंधों को मजबूत बनाया रखा। एक मुस्लिम बहुल देश होने और पाकिस्तान की तमाम कोशिशों के बावजूद मलेशिया और भारत के संबंध मधुर बने रहे। भारत सरकार ने वर्ष 1992 में लुक ईस्ट नीति का अनावरण ने संबंधों को नए आयाम दिए। फिर वर्ष 2014 में चुनी गई नई सरकार ने कूटनीति के अगले चरण में मलेशिया समेत अन्य पूर्वी एशियाई देशों में पहल करते हुए लुक ईस्ट नीति को एक्ट ईस्ट नीति में तब्दील कर दिया था। मलेशिया भारत सरकार की एक एक्ट ईस्ट नीति के केंद्र में है। राजनीतिक सुरक्षा व आर्थिक तथा सामाजिक सांस्कृतिक स्तंभों पर भारत और मलेशिया का आपस में सहयोग काफी महत्वपूर्ण भी है। गौरतलब है कि मलेशिया आसियान समूह का एक अत्यंत महत्वपूर्ण सदस्य है और आसियान दुनिया का की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था वाले देशों का एक समूह है। आसियान भारत का चौथा सबसे बड़ा कारोबारी साझेदार और इस 10 सदस्यों के समूह में भारत छठा सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है। इसके अलावा मलेशिया में भारतीय मूल के करीब 24 लाख लोग जो वहाँ की कुल जनसंख्या का 8% है। कितने लोग रहते हैं? करीब 24 लाख लोग मलेशिया में रहते हैं। पिछले कई सालों के दौरान भारत और मलेशिया ने द्विपक्षीय सहयोग के कई समझौतों को अंजाम दिया है, जिनमें Malaysia India comprehensive economic cooperation agreement 2011 और इनहेंस्ड स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप 2016 प्रमुख है। अब बात करते हैं एक्ट ईस्ट नीति क्या है। भारत की वर्तमान विदेश नीति के बारे में कहा जा रहा है कि भारत इस मोर्चे पर आज जितना मजबूत है उतना कभी नहीं था। यूरोप, अमेरिका और खाड़ी देशों के साथ रिश्तों को मजबूत आधार देने के बाद भारत सरकार ने कूटनीति के अगले चरण में पूर्वी एशियाई देशों में पहल करते हुए वर्ष 2014 में लुक ईस्ट नीति को एक्ट ईस्ट नीति में तब्दील कर दिया। Act East Policy ने बुनियादी ढांचे, विनिर्माण, व्यापार कौशल, शहरी नवीकरण, smart city, make in India और अन्य पहलों पर हमारे घरेलू एजेंडे में भारत आसियान सहयोग पर जोर दिया है।
Act East Policy का उद्देश्य आर्थिक सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देना और द्विपक्षीय और क्षेत्रीय एवं बहुपक्षीय स्तरों पर निरंतर जुड़ाव के माध्यम से एशिया प्रशांत क्षेत्र के देशों के साथ रणनीतिक संबंध विकसित करना, ताकि भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों को उन्नत कनेक्टिविटी प्रदान की जा सके। बात करते हैं विवादों के कारण क्या है इन देशों के बीच, भारत मलेशिया के बीच आखिर विवाद के कारण क्या है, उन्हें भी हम लोग देख लेते हैं। भारत में टेरर फाइनेंस के आरोपी जाकिर नाइक के मलेशिया भाग जाने और भारत सरकार की तमाम कोशिशों और दोनों देशों के बीच प्रत्यर्पण संधि होने के बावजूद मलेशियाई सरकार के उसे भारत नहीं भेजने के निर्णय से राजनीतिक स्तर पर कुछ पिछले सालों से एक तनाव की स्थिति पैदा कर दी। वर्ष 2018 में महातिर मोहम्मद के सत्ता पर काबिज होने के बाद से भारत के लिए खासतौर पर परिस्थितियां कुछ कठिन हुई। उदाहरण के तौर पर प्रधानमंत्री मोदी और भारतीय विदेश मंत्रालय की गुंजाइश के बावजूद महातिर ने जाकिर नाइक को यह कहकर भारत में भेजने से मना कर दिया था कि वहां उनकी जान को खतरा हो सकता है। गौरतलब है कि वर्ष 2011 में दोनों देशों के बीच प्रत्यर्पण संधि और वर्ष 2012 में आपराधिक मामलों में एक दूसरे की कानूनी सहायता संबंधी समझौता होने के बावजूद मलेशिया ने जाकिर नाइक को भारत को सौंपने से इनकार कर दिया। इसका अलावा संयुक्त राष्ट्र में कश्मीर पर बयान देकर मलेशिया ने पाकिस्तान से बढ़ती करीबी और भारत से संबंधों पर पड़ते इसके असर को उजागर कर दिया। महातिर ने संयुक्त राष्ट्र संघ की बैठक में अप्रत्याशित रूप से कश्मीर का मुद्दा उठाते हुए कहा कि भारत ने कश्मीर पर आक्रमण कर उसे कब्जे में कर रखा, जो संयुक्त राष्ट्र के सिद्धांतों के उलट है। बात करते हैं पाम तेल और भारत। मलेशिया की अर्थव्यवस्था काफी हद तक पाम ऑयल के कारोबार पर निर्भर है। विश्लेषकों का मानना है कि भारत में खाने में इस्तेमाल किए जाने वाले तेलों में पाम तेल का हिस्सा 2/3 है। भारत पाम तेल मामले में आत्मनिर्भर नहीं हुआ है। भारत को पाम ऑयल की अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए आयात पर निर्भर रहना पड़ता है। देश में खपत होने वाले कुल पाम तेल या आयात का लगभग 60 से 70% तेल विदेशों से आयात होता है।
भारत हर साल लगभग 90 लाख टन पाम तेल आयात करता है। यह मुख्य रूप से मलेशिया और आपका इंडोनेशिया से आयातित होता है। अब बात करते हैं भारत और मलेशिया के बीच सहयोग के क्षेत्र कौन कौन से। भारत मलेशिया पाम ऑयल का सबसे बड़ा खरीदार देश है। भारत और मलेशिया के बीच कुल 17.2 बिलियन डॉलर का व्यापार है, जिसमें से भारत 10.8 बिलियन डॉलर का आयात करता है। हाल ही के वर्षों में मलेशियाई कंपनी और निवेशकों द्वारा भारत में कई परियोजनाओं, विशेष रूप से बुनियादी ढांचे और निर्माण क्षेत्रों में निवेश किया गया है। साथ ही निवेश के नए क्षेत्रों का पता भी लगाया गया है। मलेशियाई कंपनियां भारत के विभिन्न राज्यों में कई बुनियादी ढांचागत परियोजनाओं में काम कर रही हैं। भारतीय कंपनियों ने भी बड़े पैमाने पर मलेशिया की अर्थव्यवस्था में योगदान दिया है। रॉयल मलेशियाई वायुसेना और भारतीय वायुसेना प्रशिक्षण, रखरखाव, तकनीकी सहायता और सुरक्षा संबंधी मुद्दों में सहयोग के लिए विमान सुरक्षा और रखरखाव मंच की स्थापना के संदर्भ में काम कर रहे हैं। दोनों देश आतंकवाद और अंतर्राष्ट्रीय अपराध का मुकाबला करने में सहयोग कर रहे हैं। साथ ही विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर मलेशियाई और भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान, विकास तथा तकनीकी जानकारी और दस्तावेजों के पारस्परिक आदान प्रदान में सहयोग कर रहे हैं। मलेशिया में भारतीय मूल के समुदाय के योगदान का उत्सव मनाने के लिए कुआलालंपुर में भारतीय सांस्कृतिक केंद्र का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस भारतीय सांस्कृतिक केंद्र के रूप में नामित किया गया। नेताजी सुभाष चंद्र बोस भारतीय सांस्कृतिक केंद्र और भारत और मलेशिया के बीच सांस्कृतिक कार्यक्रमों, सांस्कृतिक संगोष्ठियों, कार्यशालाओं का आयोजन करके भारतीय शास्त्रीय संगीत और भारतीय नृत्य जैसे कथक और मणिपुरी के लिए भारतीय पेशेवरों, प्रशिक्षकों को नियुक्त करके द्विपक्षीय सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देता है। इसके अलावा खिलाड़ियों, प्रशिक्षकों, खेल के नियम व प्रशिक्षण पाठ्यक्रम के आदान प्रदान के जरिए खेल के क्षेत्र में सहयोग को लेकर भी एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। इंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट अहमदाबाद तथा मलेशियन ह्यूमन रिसोर्स फंड के बीच प्रशिक्षण तथा अन्य क्षमता निर्माण कार्यक्रमों को अंजाम एक देने पर समझौता हुआ है, देने पर एक समझौता हुआ है। Make in India, digital India, smart cities और कौशल विकास जैसे भारत द्वारा उठाए गए नए विकास और व्यापारिक पहलों में मलेशियाई व्यापारियों के लिए निवेश के महत्वपूर्ण अवसर उपलब्ध कराए गए। आयुर्वेद एवं भारतीय परंपरा की अन्य पारंपरिक चिकित्साओं में दोनों देशों के बीच बेहतर सहयोग को बढ़ावा देने की जरूरत को स्वीकार करते हुए मलेशिया ने भारतीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग कार्यक्रमों के तहत भारत से एक आयुर्वेद के चिकित्सक और दो थेरेपिस्ट की प्रतिनियुक्ति की है। टिकाऊ ऊर्जा विकास भविष्य में ऊर्जा सुरक्षा अर्जित करने की दिशा में एक प्रमुख तत्व रहा है। भारत और मलेशिया दोनों ही देश बेहतर ऊर्जा सुविधाओं के साथ अपनी सुरक्षा को मजबूत करने के उद्देश्य से नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों को बढ़ाने पर सक्रिय रूप से काम कर रहे हैं। दोनों ही पक्षों ने जल्द से जल्द नवीन तथा नवीकरणीय ऊर्जा पर एक संयुक्त कार्य समूह के गठन पर सहमति जताई है। अब बात करते हैं आसियान देशों से भारत का संबंध के साथ। दक्षिण पूर्व एशिया के साथ भारत का संबंध 2000 वर्ष से भी पुराना है। क्या है? दक्षिण पूर्व एशिया के साथ भारत का संबंध 2000 वर्ष से भी पुराना है। भारत के कंबोडिया, मलेशिया, थाईलैंड जैसे देशों के बीच प्राचीन व्यापार का पूरा दस्तावेज मौजूद है। दक्षिण पूर्व एशियाई देशों की संस्कृतियां, परंपराओं एवं भाषाओं पर इन शुरुआती संपर्कों का पूरा प्रभाव पड़ा है। कंबोडिया में अंगकोरवाट मंदिर परिसर, इंडोनेशिया में योग्याकर्ता के निकट बोरोबुदूर एवं प्रमबन मंदिर, मलेशिया में प्राचीन कैंडिस जैसे ऐतिहासिक स्थलों पर भारतीय हिंदू बौद्ध प्रभाव देखे जाते हैं। इसके अलावा भारत सरकार की एक्ट ईस्ट नीति एवं आसियान के साथ संबंधों को मजबूत बनाने के लिए 3C यानी कि कॉमर्स, कनेक्टिविटी, कल्चर हमारे व्यापक सहयोग के ज्वलंत उदाहरण हैं। सामाजिक सांस्कृतिक मोर्चे पर आसियान भारत छात्र विनिमय कार्यक्रमों और वार्षिक दिल्ली संवाद जैसे कार्यक्रम लोगों के बीच आपसी संबंधों को और मजबूत बनाते हैं। इन मंचों के जरिए आसियान देशों में भारत के युवा व शिक्षाविद एवं उद्योगपति आपस में मिलते हैं, एक दूसरे से सीखते हैं तथा रिश्तों को प्रगाढ़ बनाते हैं।
भारत हिंद महासागर से लेकर प्रशांत महासागर तक बड़े समुद्री लाइनों के साथ रणनीतिक रूप से अवस्थित है। ये समुद्री लेन आसियान के कई सदस्य देशों के लिए महत्वपूर्ण व्यापार रास्ते भी हैं। आगे की राय क्या हो सकती है इन दोनों देशों के बीच, भारत और मलेशिया के बीच? एक ऐसे देश के रूप में जहां लगभग 8% आबादी भारतीय मूल की है, मलेशिया भारत की विदेश नीति में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। मलक्का जलडमरू और दक्षिण चीन सागर से घिरा हुआ मलेशिया भारत की पूर्व की ओर देखो नीति का एक प्रमुख स्तंभ भी है। भारत की समुद्री संपर्क रणनीतियों के लिए महत्वपूर्ण भी है। ऐसे में भारत को धैर्य का परिचय देते हुए मलेशिया के साथ अपने संबंधों को परिभाषित करना होगा। वहीं मलेशिया को यह प्रयास करना होगा कि उनकी घरेलू राजनीति भारत जैसे पड़ोसी देश के साथ खराब संबंधों की नींव पर ना स्थापित हो। तो चलिए, ये था आपका भारत और मलेशिया के संबंधों के जो भी आपके पक्ष थे उन सभी को देख लिया।